Hi guys, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Oleander पॉइजनिंग के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग इस टेबल की मदद से पिंक Oleander और येलो Oleander के बीच के डिफरेंस को समझते हैं। साइंटिफिक नेम की बात करें तो पिंक Oleander को हम लोग नीरियम ओडोरम कहते हैं, जबकि येलो Oleander को हम लोग सेरिब्रा थेविटिया कहते हैं। कॉमन नेम की बात करें तो पिंक Oleander को हम लोग कनेर कहते हैं, येलो Oleander को हम लोग पीला कनेर कहते हैं, कनेर का फूल या कनेर का पेड़। एक्टिव प्रिंसिपल की बात करें तो पिंक Oleander में ओलिएंड्रीन, पॉलीनेरिन और डीजीटॉक्सीजन होता है, जबकि येलो Oleander में सेरिब्रिन, थीवोटॉक्सिन, परवुसाइड, रुवोसाइड होता है। अब बात करें मैकेनिज्म ऑफ टॉक्सिसिटी की तो ये कार्डियक ग्लाइकोसाइड से काफ़ी सिमिलर है, जो कि डिजिटैलिस की बात करें उससे काफ़ी सिमिलर है इसका टॉक्सिसिटी। ये इनहिबिट करते हैं सोडियम पोटेशियम पंप, जिसके कारण इलेक्ट्रोलाइटिक एबनॉर्मलिटीज़ हो जाती है हमारी बॉडी में। क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो जीआईटी में हमें एब्डोमिनल पेन, डायरिया और वॉमिटिंग देखने को मिलता है। हार्ट में बात करें तो ब्रेडी अरिथमिया और टेकी अरिथमिया देखने को मिलता है और इलेक्ट्रोलाइट एबनॉर्मलिटीज़ जैसे कि हाइपरकेलीमिया हम लोग को देखने को मिलता है। अब बात करें ट्रीटमेंट की तो एंटीडोट है Oleander पॉइजनिंग का डिजी बाइंड। क्यों? क्योंकि इसका जो मैकेनिज्म है वो डिजिटैलिस के तरह है, इसीलिए हम लोग सेम ही एंटीडोट देंगे। एवी ब्लॉक होता है तो उसके लिए हम लोग एट्रोपिन यूज़ करेंगे और हाइपरकेलीमिया करेक्ट करने की कोशिश करेंगे डेक्सट्रोज प्लस सॉल्यूशन देके। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक.